हेलो मेरे लबली सब्सक्राइबर्स अगर आपको एक फोन में बटन एंट करके उसको नया इनोबेशन बोलते हैं कंपनी इसको नहीं देखना और रियल इनोबेशन देखना है तो बिल्कुल सही जगा पर आ गया हो तो रिसेंटली हुआ ही नाम के एक कंपनी है जो की बहुत वैसा फोल्डिन नहीं है यह एक फोल्डिंग टैबलेट डिवाइस है जी हां और यह दो बार फोल्ड हो सकता है तो अब ततलब यह ट्राइफोल बोलता है अपने फोन को बट्रैक्टिकल यह दो बार ही फोल्ड होता है और एक नॉर्मल 6.4 इंच के डिस्प्ले के साथ यह इस प्रीज़ एक डिस्प्ले देगा तो टैबलेट साइज में फुली ओपेन साइज में 10.2 मिल साइज में 7.9 और नॉर्मल साइज में 6.4 इंच का डिस्प्ले देगा और कोई ऐसे-वशा डिस्प्ले नहीं है एम लेड ओड्ड डिस्प्ले इसको बोलते हो वही है और वो वी काफी अच्छा है around 2000 का सुना जा रहे हो सकता है इससे भी जादा हो जाए अभी तो यह थोड़ा बहुत रूमर है उसके से बागर हम बात करें इसकी थिकनेस की या भी थिननेस बोले जाए इसको तो जब इस फोन का पूरी तरह खोल दोगे तो इसका जो थिकनेस होगा वह ओनली होगा 3.4 mm मतलब यह थिकनेस नहीं थिननेस है और जब आप इसको पूरी तरह क्लोज कर दोगे तो मैक्समा इसका थिकनेस होगा वह है 12.3 mm जो की आजकल के जो नॉर्मल फोल्डिंग फोन आते हैं सैमसंग के तरफ से उसका सेम थिकनेस होगा एक ट्राइफोल फोन मे तो जो की बहुत इंप्रेसिंग चीज है बट इसका वेट थोड़ा जादा है अगर आप फोल्डिंग फोन से भी कंपेर करें के तब भी इसका वेट है वो 298 ग्राम से लगबग 300 गाम से करीब है बट इसका साइज देखो यह टैबलेट साइज का फोन है जब आप ओपेन क कर लो तो 10-20 नहीं 50 क्रम कर लो तो बट नंदलेस बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है अगर इसके बात करें कि कैमेरा इसकी तो इसमें जो कैमेरा यूज हुए बिलकुल फ्लैक्शिप लेवल के मतलब जो वही अपने फ्लैक्शिप फोन में यूज करते वही सेम कैमेरा डालके बोलते क्या स्पेस नहीं था तो हुआ इन्हें ऐसा कुछ नहीं किया फ्लैक्शिप लेवल कैमेरा दिया है जो में सेंसर है वह वीरियेवल एपेचेर का सपोर्ट है उसमें और इफ 1.4 का लेंसे और उसी के साथ जो जूम लेंसे वह फाइवेक्स तक जूम कर सकता ह 5.5 एक्स ऑप्टिकल जूम है उसमें पेरिस्कोप कैमेरा लेंसे बाकी अल्ट्रावाइट कैमेरा भी लगा हुए उसके बारे में डिटल है नहीं बट वह वी अच्छे क्वालिटी का ही होगा ऐसा रूमर आ रहा है और उसके सिवह अगर हम बात करें कि कहां प्रोसेसर सकते हैं वो खुद से सारा चीज अभी प्रोड्यूस फिर से करने लगे हैं उनका पहले भी किरीन का सीप्यू था बट काफी सारे मेटरियल है वह बाहर से लाना पड़ता था और इस चीज़ के ब्यान लगा गया था कि आप बाहर से नहीं ला सकते जो बनाना है अपने कंट बैटरी के अंदर क्योंकि बाहर से कोई भी हेल्प इस रिगार्डिंग नहीं मिलेगा अमेरिका ने बोला था और बहुत ही अच्छी चीज़ा यारे के बेक्थ्रू कह सकतो आप इसको और उसके साथ इसमें जो बैटरी है वो है 5600 मिलियम पेर का बहुत ही थिन बैटरी इस आगे इसमें इतना वेटरी इबदाला हुआ है इसका अगर हम बात करें प्राइस की तो प्राइस बहुत आए है जी हां तो इसका जो चाइना में प्राइस उसका में कनवर्ट कर दू इंडिया रूपी से तो लगभग 2,35,000 रूपे इस कह रहा हुन जाता है क्योंकि हफिल किने वाली चीज नहीं है बट अगर यह प्राइस मंजूर है तो मंजूर है हम क्या करते है इसमें तो उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा शौर्ट वीडियो था बट अब तक यह निवस पहुंचा ना था तो अगर वीडियो पसंद आए तो आपको पता